हम सब लोग चाहते हैं हमारे पास जो कुछ भी है वो अच्छा से बेहतर और बेहतर से उत्तम हो, और जहां हम निवास करते हैं, जहां पर हम काम करते हैं, वो उत्तम से उत्तम जगह हो। हम सबकी यही कामना होती है, हम सबकी कोशिश भी यही होती है, क्योंकि हम चाहते हैं अच्छे से बेहतर बने और बेहतर से उत्तम बने। हमारी हर प्रकार की कोशिश, जो कुछ हमारे पास है और आज हम जो कुछ भी हैं, उसे और बेहतर बनाने की सोच में लगे रहते हैं। हम सबको रचना करने वाले परमेश्वर भी यही चाहते हैं कि हमारे पास जो कुछ भी हो उत्तम से उत्तम पदार्थ हो और हमारा जीवन भी सबसे उत्तम हो, और जहां हम रहते हैं और आगे हमें रहना है वो सबसे उत्तम जगह हो। इस प्रयास में थोड़े हद तक हम लोग कामयाब हो जाते हैं तो कुछ हद तक हम असफल हो जाते हैं। हर एक चीज़, हर एक स्थिति, हर एक हाल, हर समय हमारे हाथों में नहीं होता है। कभी हम बड़ी सामर्थ को रखते हैं, धन को रखते हैं, अनेकों शक्तियों से बढ़कर वीरता और सामर्थ को रखते हैं, फिर भी कुछ काम हम लोग नहीं कर पाते हैं। जब प्रभु यीशु मसीह संसार में भौतिक शरीर में थे, उनके सामने भी कुछ ऐसी चुनौतियां और कुछ ऐसे हालात थे जिनमें प्रभु यीशु मसीह ने दखल नहीं दिखाया, पर तो खामोश होकर उसे पूरा होने के लिए छोड़ देते हैं। लेकिन यीशु मसीह जहां कहीं भी जाते थे, लोग उनके बारे में सुनकर बड़ी संख्या में उनके सामने आकर बैठ जाते थे। कुछ ऐसी घटनाओं को देखेंगे जिनमें प्रभु यीशु मसीह बहुत आसानी के साथ में बड़े चमत्कार करते हैं, और कुछ घटनाओं को देखेंगे जहां यीशु मसीह खामोश रहते हैं। आइए पवित्र शास्त्र की ओर अपने ध्यान को लेकर चलें। मत्ती का सुसमाचार अध्याय चौदह उसका पहला वचन से पढ़ेंगे। उस समय चौथाई देश के राजा हेरोदस ने यीशु की चर्चा सुनी और अपने सेवकों से कहा, यह यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है, वो मरे में से जी उठा है, इसीलिए उसे सामर्थ के काम प्रकट होते हैं। क्योंकि हेरोदस ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरोदियास के कारण यूहन्ना को पकड़कर बांधा और जेल खाने में डाल दिया था, क्योंकि यूहन्ना ने उससे कहा था कि इसको रखना तुझे उचित नहीं है, और वह उसे मार डालना चाहता था, पर लोगों से डरता था, क्योंकि वे उससे भविष्यद्वक्ता जानते थे। पर जब हेरोदस का जन्मदिन आया तो हेरोदियास की बेटी ने उत्सव में नाच दिखाकर हेरोदस को खुश किया। इसलिए उसने शपथ खाकर वचन दिया कि जो कुछ तू मांगेगी मैं तुझे दूंगा। वह अपनी माता की उकसाई हुई बोली, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला का सिर थाल में यही मुझे मंगवा दे। राजा दुखित हुआ, पर अपनी शपथ के और साथ बैठने वालों के कारण आज्ञा दी कि दे दिया जाए। और जेलखाने में लोगों को भेजकर यूहन्ना का सिर कटवा दिया और उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया, और वह उसे अपनी मां के पास ले गई। और उसके चेलों ने आकर उसकी लोथ को ले जाकर गाड़ दिया और जाकर यीशु का समाचार दिया। जब यीशु ने यह सुना तो नाव पर चढ़कर वहां से किसी सुनसान जगह एकांत में चला गया, और लोग यह सुनकर नगर नगर से पैदल उसके पीछे हो लिए।
यूहन्ना बपतिस्मा राजा हेरोदस का सामना करते हैं और उनकी गलती को उन्हें बताते हैं। इस कारण राजा क्रोधित होकर यूहन्ना बपतिस्मा को जेल खाने में डाल दिया था। परंतु हेरोदियस की मांग के अनुसार यूहन्ना का सिर को थाल में रखकर उसके पास भेज दिया गया था। राजा बलवान थे, राजा पराक्रमी थे, अधिकार को रखते थे। राजा नहीं चाहते थे कि यूहन्ना को मारे, क्योंकि लोग यूहन्ना बपतिस्मा को भविष्यद्वक्ता मानते थे और भविष्यद्वक्ता को मारना उनके लिए गुनाह होगी और लोगों के भय से उन्होंने यह नहीं किया था। परंतु अपनी शपथ के कारण और उनके साथ में जो बैठे हैं, जिनके सामने वचन दिया गया था, राजा हेरोदस ने यूहन्ना को मरवा दिया था। इतनी बड़ी अधिकारों को रखते हुए और चाह कर भी राजा हेरोदस यूहन्ना को नहीं बचा सके। लगभग अपने तीस वर्ष के पूरा होने से पहले ही यूहन्ना बपतिस्मा इस संसार को छोड़कर चले जाते हैं। यीशु मसीह ने पहले सुना था कि यूहन्ना बपतिस्मा जेल में है, लेकिन कुछ नहीं किए। जेल खाने में बंदी रहते समय बपतिस्मा यूहन्ना ने यीशु मसीह के पास अपने चेलों को भेजा था, इस उम्मीद के साथ में कहीं यीशु आकर उनको छुड़ाकर बाहर ले जाए, लेकिन यीशु मसीह वहां कुछ नहीं किए हैं। यूहन्ना बपतिस्मा की मृत्यु होती है, यीशु यहां पर भी दखल नहीं देते हैं। इस घटना के लगभग तीन साल के भीतर ही प्रभु यीशु मसीह को भी संसार को छोड़ना पड़ा। यीशु मसीह ने यूहन्ना के विषय में ना तो चिंता जताया, ना दुख जताया और ना ही अफसोस किया, और ना यीशु मसीह अपने विषय में भी काम करते हैं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह जानते हैं इस संसार को छोड़ने के बाद वे उत्तम से उत्तम स्थान में प्रवेश करेंगे। यीशु जानते हैं कि यूहन्ना बपतिस्मा इस संसार को छोड़ दिए हैं, लेकिन वो सीधा स्वर्गराज में पिता परमेश्वर के पास पहुंच गए हैं। यीशु जानते हैं वे भी इस संसार को छोड़ेंगे तो पिता परमेश्वर के पास स्वर्गराज में प्रवेश करेंगे। मृत्यु हमारे लिए दुखदायक बात है, हमारे लिए नष्ट की बात है, लेकिन प्रभु को जानने वालों के लिए लाभ की बात है। इसलिए संत पौलुस कहते हैं, मेरे लिए तो जीना मसीह है, मरना तो मेरे लिए लाभ होगा। तो यीशु मसीह इस विषय को सुनने के बाद एकांत एक सुनसान जगह पर जाकर बैठ जाते हैं, लेकिन किसी की नजर यीशु मसीह के ऊपर पड़ती है और जिस स्थान में वो बैठे हैं उसकी जानकारी बाकी लोगों को देते हैं और एक के बाद एक होकर सारी भीड़ यीशु के पीछे हो ली। और इस बड़ी भीड़ को देखने के बाद यीशु मसीह तरस खाते हैं। देखते तेरह वचन से, जब यीशु ने यह सुना तो नाव पर चढ़कर वहां से किसी सुनसान जगह एकांत में चला गया और लोग यह सुनकर नगर नगर से पैदल उसके पीछे हो लिए। उसने निकलकर बड़ी भीड़ को देखी और उन पर तरस खाया और उसने उनके बीमारों को चंगा किया। जब सांझ हुई तो उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा, यह तो सुनसान जगह है और देर हो रही है, लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए भोजन मोल लें।
यीशु ने उनसे कहा, उनका जाना आवश्यक नहीं, तुम ही इन्हें खाने को दे दो। उन्होंने उससे कहा, यह हमारे पास पाँच रोटी और दो मछलियों को छोड़ और कुछ नहीं है। उसने कहा, उनको यहाँ मेरे पास ले आओ। तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा और उन पाँच रोटियों और दो मछलियों को लिया और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियाँ तोड़ तोड़कर चेलों को दी और चेलों ने लोगों को। और सब खाकर तृप्त हो गए और उन्होंने बचे हुए टुकड़ों से भरी हुई बारह टोकरियाँ उठाई और खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़कर पाँच हज़ार पुरुषों के अटकल थे। और उसने तुरंत अपने चेलों को बरबस नाव पर चढ़ाया कि वे उससे पहले पार चले जाए, जब तक कि वह लोगों को विदा करे। वह लोगों को विदा करके प्रार्थना करने को अलग पहाड़ पर चढ़ गया और साँझ को वहाँ अकेला था। उस समय नाव झील के बीच लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा सामने की थी। और वह रात के चौथे पहर झील पर चलते हुए उनके पास आया। चेले उसको झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे, वह भूत है और डर के मारे चिल्ला उठे। यीशु ने तुरंत उनसे बातें की और कहा, ढाढ़स बांधो, मैं हूँ, डरो मत। पतरस ने उसको उत्तर दिया, हे प्रभु, यदि तू ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चलकर आने की आज्ञा दे। उसने कहा, आ। तब पतरस नाव पर से उतरकर यीशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा, पर हवा को देखकर डर गया और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, हे प्रभु, मुझे बचा। यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे थाम लिया और उससे कहा, हे अल्पविश्वासी, तूने क्यों संदेह किया? जब वे नाव पर चढ़ गए तो हवा थम गई। इस पर जो नाव पर थे उन्होंने उसे दंडवत करके कहा, सचमुच तो परमेश्वर का पुत्र है। वे पार उतरकर गेनेसरत देश में पहुँचे और वहाँ के लोगों ने उसे पहचान कर आसपास के सारे देश में कहला भेजा और सब बीमारों को उसके पास लाए और उससे विनती करने लगे कि वह उन्हें अपने वस्त्र के आंचली को छूने दे और जितनों ने उसे छुआ वे चंगे हो गए। इस अध्याय में हम लोग तीन भागों को देखते हैं। सबसे पहला भाग, राजा हेरोदेस ने बपतिस्मा यूहन्ना को मरवा दिया। दूसरा भाग, यीशु मसीह पाँच हज़ार पुरुषों को और बाकी स्त्रियों को और बच्चों को पाँच रोटी और दो मछली खिलाते हैं। और तीसरा भाग, यीशु मसीह पानी पर चलते हैं और पतरस भी चलने की आशा रखते हैं, लेकिन बीच में डूबने लगते हैं। यीशु मसीह जो बड़े बड़े काम कर रहे थे, चिन्ह चमत्कार भरी कार्यों को किया जा रहे थे, इन सारी क्रियाओं को सुनने के बाद राजा हेरोदेस घबराने लगे और फिर सोचने लगे, जिसको उन्होंने मरवा दिया था वही बपतिस्मा यूहन्ना फिर से जी उठा है। यूहन्ना बपतिस्मा के मरे हुए कुछ दिन और महीने भी नहीं बीते थे, लेकिन राजा हेरोदेस सोचने लगे कि वही फिर से जी उठा है और इस बात की घबराहट और डर ने उन्हें परेशान कर दिया था।
डर और जरूरतें इंसान को कई प्रकार के विश्वासों में लेकर चलते हैं और उनमें से एक का उदाहरण हम लोग देखते हैं। राजा हेरोदस मानने लगा कि मरा हुआ व्यक्ति तुरंत जिंदा हो गया और इन्हें परेशान करने के लिए इनके सामने इनके राज्य में आ चुके हैं। जब यीशु मसीह समुद्र के पानी के ऊपर चलकर जा रहे थे, तब सब लोगों ने यह विश्वास किया कि भूत पानी के ऊपर चल सकता है और इसी बात को भी चिल्ला चिल्ला कर डरते हुए कहने लगे थे। तब यीशु मसीह ने तुरंत उनसे बातें की और उनसे कहा, ढाढ़स बांधो, मत डरो, मैं हूं। तब पतरस यीशु मसीह से पूछते हैं, प्रभु अगर आप ही हो, मैं भी पानी पर चलना चाहता हूं, मुझे भी चलने की आज्ञा दीजिए। लोगों का यह मानना है भूत हवा में उड़ सकता है, भूत बहुत जल्दी एक जगह से दूसरे जगह चले जा सकता है, भूत पानी के ऊपर भी चल सकता है। लोगों ने इस बात को स्वीकार कर लिया कि भूत के अंदर बहुत सामर्थ्य है, भूत के अंदर बहुत शक्ति है और इस सृष्टि के ताकतों से भी भूत के ताकतें बड़े हैं, ये लोग मानने लगे हैं। लेकिन सृष्टिकर्ता परमेश्वर हमें बताने की कोशिश करते हैं कि सारे संसार को बनाने वाला वो परमेश्वर इस सृष्टि की हर एक ताकत के ऊपर अपने अधिकार को रखते हैं। यीशु मसीह इनके विश्वास को तोड़ना चाहते हैं, इसलिए यीशु मसीह पानी के ऊपर चलकर आने से पहले पांच रोटी और दो मछलियों को पांच हजार लोगों में खिलाते हैं। यीशु मसीह के चेलों के हाथों में आहार की मात्रा बहुत कम थी, बहुत थोड़ा ही था, लेकिन यीशु मसीह ने उसी थोड़े से आहार को लेकर उसे बांटकर हजारों की बड़ी भीड़ को खिलाते हैं। वही यीशु मसीह उसके बाद पानी के ऊपर चलकर जाते हैं। वही यीशु मसीह बीमारों को चंगा करते हैं। लोग इस हद तक विश्वास करने लगे, कम से कम यीशु मसीह के वस्त्र के किनारे के स्पर्श अगर मिल जाए तो भी काफी है, और बीमारी हट जाएंगी और दुष्टात्मा बाहर निकल जाएंगे, लोग चंगे और स्वतंत्र हो जाएंगे। पानी को दाखरस में बदलते हैं, कोढ़ियों को चंगा करते हैं, अंधों को आंखें देते हैं, लंगड़ों को पैर देकर उन्हें चलाते हैं, गूंगों को जबान देते हैं, बहरों को सुनने की सामर्थ्य देते हैं, यहां तक कि मुर्दों को भी चलाते हैं। आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक सुन रहे हमारे प्रिय श्रोताओं, परमेश्वर के प्रिय भक्तगणों, किसी जरूरत के साथ आप प्रभु के ऊपर विश्वास करते हैं, किसी भय के साथ प्रभु के ऊपर विश्वास करते हैं, किसी नुकसान को दूर करने के लिए प्रभु के पास आते हैं, उनका भरोसा करते हैं, किसी मांग के पूरे होने के लिए प्रभु के पास आकर उन पर विश्वास रखते हैं, तो इन वचनों को सुनते समय परमेश्वर चाहते हैं आपके अंदर विश्वास को जगाने वाले उन कारणों को परिवर्तित करें और भय के कारण, जरूरतों के कारण, मांगों के कारण या किसी और कारण से परमेश्वर के पास ना आए, परंतु परमेश्वर को जाने, उनको पहचाने कि वो सृष्टि करता है और वह सर्वशक्तिमान है, सारे जगत के ऊपर अधिकार रखते हैं, सारी सृष्टि के ऊपर अधिकार रखते हैं। हर एक ताकत से भी बड़ा ताकत उस प्रभु का है, मृत्यु से भी बड़ा ताकत जीवन का पुनरुत्थान का ताकत उनका है। अच्छाई का, भलाई का, हर एक चीज को उत्तम से उत्तम रूप देने की शक्ति और सामर्थ्य उस परमेश्वर के पास है।
वो खुदा है, वो परमेश्वर है, वो हमारे प्रभु हैं, हमारे रचने वाले हैं, हमारे सृजनहार हैं, हमारी देखभाल करने वाले हैं, हमारे मुक्तिदाता हैं, हमारे उद्धार करता है। इस बात को हम लोग पहचानें और इसको स्वीकार करते हुए उस प्रभु के पीछे होकर उनके अनुयायी बनकर उन्हें अपना मुक्तिदाता, अपने प्रभु का स्थान दें। अगर आप विश्वास करते हैं कि मरा हुआ व्यक्ति फिर से जी उठ सकता है और भूत बनकर आपके पास आता है, अगर आप विश्वास करते हैं कि भूत पानी पर चल सकता है, हवा में उड़ सकता है, यहाँ से वहाँ जल्दी से तेजी से निकल सकता है, तो प्रभु चाहता है कि आप इन चीज़ों के ऊपर नहीं परंतु सर्वशक्तिमान परमेश्वर के ऊपर विश्वास को रखें। पानी के ऊपर चलने की सामर्थ्य यीशु मसीह के अंदर है और वही सामर्थ्य पतरस को भी दिखाते हैं। पतरस भी यीशु मसीह के साथ पानी पर चलते हैं, लेकिन विश्वास की कमी के कारण वो डूबने लगते हैं। तो प्रभु यीशु मसीह अपनी हाथ बढ़ाकर उन्हें बचा लेते हैं और उनसे कहते हैं, हे अल्पविश्वासी, तो क्यों पूर्ण विश्वास को नहीं दिखाया, तो क्यों आगे तक नहीं बढ़ा? प्रभु यीशु मसीह आपसे भी कहते हैं, आपका विश्वास गलत आधारों के ऊपर है, आपका विश्वास अल्पविश्वास है, तो आज सही आधारों के ऊपर और पूर्ण विश्वास को लाने के लिए अपने मनों को सिद्ध कीजिए। इन वचनों को सुनने के बाद आपके विश्वास का आधार बदल जाए, आपका विश्वास का कारण बदल जाए, आपका विश्वास का स्रोत बदल जाए। इसी कामना के साथ मैं आज की ध्यानांश को यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सुनते रहिए, सुनाते रहिए आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक। कल फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए। God bless you.